हलो, वेलकम और वेलकम बैक एवरिवन, वेदिक मैच की सीरीज में आप सभी का स्वागत है, आज हम क्रिक नमबर नाइन पढ़ेंगे, इससे पहले हमने आठ क्रिक सीख लिया है, अगर किसी ने वो ना देखा हो, तो प्लिस उसे भी एक बार देख ले, तो आये, अब हम देखते हैं, हमारी क्रिक नमबर 9 क्या कहती है, जब भी हमें कोई 3 डिजिट नमबर का स्क्वेर निकालना हो, तब हम विक नमबर 9 का इस्तमाल करेंगे, फोर एक्जामपल, स्क्वेर ओफ 1, 2, 3, स्क्वेर ओफ 2, 2, 2, ऐसे 100 से लेके 9, 9, 9 तक, जितने भी 3 डिजिट नमब है, उन सब का हम इस ट्रिक से स्क्वेर निकाल सकते हैं, वो भी विदिन 5 to 10 सेकंड्स, तो ट्रिक नमबर 9 शुरू करने से पहले, हमें कुछ चीज़े पता रहनी चाहिए, जिसे हम डूपलेक्स कहते हैं, तो आज ये अब हम देखते हैं, डूपलेक्स क्या होता है, सो, किसी भी सिंगल डिजिट का डूपलेक्स होता है, उसका स्क्वेर, याने, for example, A एक सिंगल डिजिट नमबर है, तो उसका डूपलेक्स होता है, a square ठीक है अब कोई भी दो डिजिट नंबर का डुपलेक्स होता है 2 into वो numbers याने for example a b एक 2 डिजिट नंबर है तो इसका डुपलेक्स होगा 2 into a into b ठीक है अब कोई भी 3 डिजिट नंबर का डुपलेक्स होता है पीच के डुपलेक्स होगा b square प्लस 2 into बचोवे numbers याने अगर a b c एक 3 डिजिट नंबर है तो यहाँ पर उसका डुपलेक्स होगा b square प्लस 2 into a into c तो यह basic तीन चीज़े हमें ध्यान रखनी है ठीक है एक बार फिल से रिकॉल करता है सिंगल डिजिट का डुपलेक्स होगा a square टू डिजिट याने इवन डिजिट नंबर्स का डुपलेक्स होगा 2 into वो नंबर्स और कोई भी 3 डिजिट याने और डिजिट का डुपलेक्स होगा पीच के नंबर का square प्लस 2 into बचे हुए नंबर्स तो आएए अब हम देखते हैं ट्रिक नंबर 9 कैसे इस्तमाल करें इसका डुपलेक्स निकाल के सबसे आखरी में लिख दो तो 6 एक सिंगल डिजिट नंबर है उसका डुपलेक्स होगा उसका square तो 6 square 36 अब हमारी स्टेप नंबर 2 कहती है कि 6 और यह 9 इन दोनों का डुपलेक्स निकालो ठीक है जो 6 और 9 एक इवन डिजिट नंबर से 2 डिजिट नंबर से तो इनका डुपलेक्स होगा 2 इन टो 9 इन टो 6 अब हमारी स्टेप नंबर 3 कहती है कि यह 6 9 और 1 तीनों का डुपलेक्स निकालो सो 6 9 और 1 तो 3 डिजिट नंबर है तो 3 डिजिट नंबर का डुपलेक्स कैसा होगा बीज के नंबर का स्क्वेर प्लस 2 इन टो बच्चे हुए नंबर्स याने 9 स्क्वेर प्लस 2 इन टो 1 इन टो 6 अब हमारी स्टेप नंबर 4 क्या कहती है यह जो 9 1 है इनका डुपलेक्स निकालके उसका अंसर लिख दो सो 1 और 9 यह 2 डिजिट नंबर है इसका डुपलेक्स होगा 2 इन टो 1 इन टो 9 अब आखरी बच्चा हुआ एक एक सिंगल डिजिट है इसका डुपलेक्स होगा 1 का स्क्वेर 1 का स्क्वेर 1 ही होता है एक बार हम देखते हैं हमें ग्रूप के ऐसे बनाना है जैसे हमने 1 1 1 के मल्टिप्लिकेशन में सिखा था उसी तरह की ग्रूप बनाना है पहले 6 फिर 6 9 फिर 6 9 1 फिर 9 1 फिर 1 ठीक है आप इसे एक बार प्रैक्टिस करोगे आप इसे विदिन 5 तो 10 सेकंड जरूर सॉल्फ कर लोगे पहले हम कोई भी नई चीज सीखते हैं तो से सीखने हमें लगता है लेकिन एक बार हम उसे प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं तो वह चीजी हमें धीरे-धीरे आसान लगने लगती है तो अब हम फिर से एक्जांपल की तरफ आते हैं तो अब यह इतना बड़ा हमें जो एक्वेशन मिला है अब इसे हमें सिर्फ बैलेंस करना है ठीक है तो हम एक बार जो कैलकुलेशन से इसको फिर से नीचे लिख लेते हैं ठीक है सबसे पहले 36 फिर 2 इंटो 9 इंटो 6 तो 9 6 जा 54 54 इंटो 2 108 फिर 9 स्क्वेर 81 प्लस 2 इंटो 1 इंटो 6 तो 6 इंटो 2 12 तो 81 प्लस 12 93 फिर 9 इंटो 2 18 और लास्का 1 स्क्वेर यानि 1 सो अब यह हमारा एक इकवेशन बन गया जो की रिडियूस फॉर्म में है उपर वाले इकवेशन के ठीक है इसे हमें बैलेंस करना है बैलेंस करना हमने इत्ती बार से एक लिए हैं कि हम तुरंद में इसको सौल्फ कर लेंगे ठीक है लग रहा होगा लेकिन नेक्स्ट एक्जाम्पल में आपको पूरी आइडिया क्लियर हो जाएकी कि एक्सेक्ट आपको कैसे सॉल्फ करना है ठीक है तो अब हम और एक एक्जाम्पल कंसिडर करते हैं फॉर एक्जाम्पल स्क्वेर ओफ सिक्स सेवेंटी फाइव क्या कहती है जो फाइव सिंगल टिजिट है उसका डूपलेक्स निकालो सो फाइव का डूपलेक्स होगा उसका स्क्वेर सो फाइव स्क्वेर ट्वेंटी फाइव अब हमारी स्टेप नूबर टू क्या कहती है ये जो 7 और 5, 2 digit number है, इसका duplex निकालो, इसका duplex होगा, 2 x 7 x 5, अब हमारी step number 3 क्या कहती है, ये जो 576, 3 digit number है, इसका duplex निकालो, इसका duplex क्या होगा, बीच की number का square, प्लस 2 x 2 बचे हुए numbers, अब हमारी step number 4 क्या कहती है, यह जो 7 और 6 है, इसका डूपलेक्स निकालो, यह दोनों है 2 डिचिट, उसका डूपलेक्स क्या होगा, 2 इंटो 6 इंटो 7, अब हमारी last step क्या कहती है, यह जो बचा हुआ 6 है, इसका डूपलेक्स निकालो, सो 6 एक सिंगल डिचिट है, इसका डूपलेक्स होगा, 36, यानि उसका square, ठीक है, अब इस sequential को हम एक बार short में लिख लेते हैं, ठीक है, सो आखरी का 25, फिर बीच का 7 इंटो 5 इंटो 2, यह कितना होता है, 75 है 35, 35 इंटो 2, 70, उसके बाद 2 इंटो 6 इंटो 5, सो 65 है 30, 30 इंटो 2, 60, 60 प्लस 7 स्क्वेर, 49, 60 प्लस 49, 109, ओके, फिर आखरी जो टूल डिचिट है, 6, 7, इसका डूपलेक्स था, 6, 7, 42, 42 इंटो 2, 84, और आखरी का 36, ठीक है, अब हम यह शॉर्ट फॉर्म में मिल गया है, अब इसे हम से बैलेंस करेंगे, ठीक है, तो आखरी का 5 वैसे के वैसे निचे लिख लिया, फिर 2 को बोला आगे जा, सो 70 प्लस 2, 72, 72 का 2 निचे लिखेंगे, 7 कैरी होगा, फिर 109 प्लस 7, 116, अब 116 का 6 सम निचे लिखेंगे, 11 कैरी होगा, अब 84 प्लस 11 होता है 95, 45, सो 95 का 5 निचे लिखेंगे, 9 कैरी होगा, अब 36 प्लस 9, 45, सो अब हमारा फाइल रांसर आ गया, 455, 625, 5, सो पहले के जो दो एक्जामपल थे, उसमें हमने पूरा स्टेप्स लिख के सॉल्फ किया, क्योंकि आपको स्टेप्स थ्यान में रहे, लेकिन अब ये जो आखरी एक्जामपल है, इसमें हम mentally सॉल्फ करने का ट्राय करेंगे, ठीके, एक्जामपल स्क्वेर ओफ 242, सो अब हमारे स्टेप नमबर वन क्या कहती है, ये जो आखरी वाला 2 है, उसका डूपलेक्स निकालो, सो 2 का डूपलेक्स होगा, 4, अब हमारे स्टेप नमबर 2 क्या कहती है, ये जो 2 और 4, 2 डिशिट है, इसका डूपलेक्स निकालो, सो इसक समनी चु लिखेंगे 1 क्यारी होगा अब हमारी स्टेप नंबर 3 क्या कहती है यह 242 का डुप्लेक्स निकालो सो इसका डुप्लेक्स कैसा बीच के नंबर का स्क्वेर यानि 4 स्क्वेर 16 प्लस 2 इंटु 2 इंटु 2 सो 16 प्लस 8 16 प्लस 8 होता है 24 24 प्लस यह जो 1 क्यारी किया था 25 सो 25 का 5 हम लिखेंगे 2 क्यारी होगा अब बचा हुआ 4 2 इसका डुप्लेक्स देखें यह 2 इंटु 2 इंटु 2 सो 4 टुजए 8 8 टुजए 16 16 प्लस जो 2 क्यारी किया था वहता है 18 18 का 8 निचे लिखेंगे 1 क्यारी होगा अब आखरी वाला डिचिट आखरी बचा है 2 सो 2 का डुप्लेक्स होता है उसका स्क्वेर सो 2 स्क्वेर 4 4 प्लस 1 यह क्यारी इनने कित्त होता है 5 सो अब हमारा फाइल सब्सक्राइब आ गया 5 8 5 6 4 से मल्टिप्लिकेशन कर रहे हैं सो इससे पहले हमने जो 3 इंटो 3 इंटो 3 इंटो 3 इंट का मल्टिप्लिकेशन सिखा या 2 इंटो 2 इंटो 2 इंट का मल्टिप्लिकेशन सिखा उससे भी आप कर सकते हो लेकिन अगर आप स्क्वेर निकालने के लिए स्पिस्पिक इस टेक्नि भी जोइन कर सकते हैं सो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई ट्रिक के साथ तब तक के लिए थैंक यू और बाई बाई